स्ट्रीट साइड में, मेले में या फिर ट्रेन में सफर करते हुए आपने ये घुगनी तो जरूर खाई होगी और आज मैं बिल्कुल वैसे ही घुगनी की रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। साथ ही वो स्पेशल मसाले भी बनाएंगे जिससे घर की बनाई हुई घुगनी भी बनेगी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल। और ये घुगनी आप बना लेंगे ना तो आप इसे कई सारे चाट भी प्रिपेयर कर सकते हैं, जैसे papdi chaat, samosa chaat, ragda chaat और तो और Pani Puri के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो घुगनी बनाने के लिए मैंने 1 कप पीले मटर लिए हैं और इसे मैंने रात भर भिगो कर रख दिया था। इसे हम प्रेशर कुक करेंगे तो हाफ टेबल स्पून नमक डाल देंगे और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। अभी इसे प्रेशर कुकर में डालकर 4 से 5 सीटी लगा के प्रेशर कुक कर लेंगे। ध्यान रखिएगा मटर को हमें ओवर कुक नहीं करना है, मतलब ये अच्छे से कुक हो जाए लेकिन गलनी नहीं चाहिए। और अभी हम वो स्पेशल मसाले तैयार कर लेंगे। तो एक कढ़ाई मैंने गरम कर लिया है और इसमें डालेंगे 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून धनिया, 2 सूखी लाल मिर्च, 1 तेजपत्ता और हाफ टी स्पून सौंफ डालकर मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे 1 से 2 मिनट के लिए। गैस का फ्लेम लो मीडियम पर रखें और ध्यान रखिएगा मसाले जलने नहीं चाहिए। तो मसालों को मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया। अभी गैस को बंद करके इसे ठंडा होने देंगे और जब ये मसाले ठंडी हो जाए इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका पाउडर बना लेंगे। तो मसाले हमारे तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हैं मैंने इसे बहुत फाइन नहीं पीसा है, थोड़ा सा दरदरा रखा है। इसे हम ढककर रखेंगे। और अभी कढ़ाई में डाल देंगे 2 टेबलस्पून तेल। तेल गर्म हो जाए तो इसमें आलू डाल देंगे। मैंने एक बड़े साइज आलू को ऐसे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। 1/4 टीस्पून हल्दी और 1/4 टीस्पून नमक डाल देंगे और आलू में एक क्रिस्पी लेयर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। अभी आप जरूर सोच रहे होंगे कि इस आलू को मैंने मटर के साथ ही क्यों नहीं उबाल लिया। आलू को ऐसे अलग से फ्राई करके डालने से घुगनी के टेस्ट में एक चेंज तो जरूर होती है। कभी बनाकर देखिए, आपको भी डिफरेंस पता चलेगा। तो आलू अभी अच्छे से फ्राई हो गए हैं और आप देख सकते हैं इसके ऊपर एक क्रिस्पी लेयर भी आ गई है, तो इसे हम निकाल लेंगे। और इसी तेल में डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। 2 मीडियम साइज प्याज लिया है मैंने। इसे हम लाइट ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज फ्राई हो जाए तो 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और सारे सूखे मसाले भी डाल देंगे। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और कलर के लिए डालेंगे हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को भूनेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। तो जब तक मसाले की भुनाई हो रही है जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe कर लीजिए। मसाले भून जाए तो एक बड़े साइज के टमाटर डाल देंगे बारीक कटा हुआ और हाफ टी स्पून नमक। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हमें फ्राई कर लेना है। आप घर में कब बना रहे हैं ये रेसिपी ये मुझे कमेंट करके बताइए। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो फ्राई किया हुआ आलू डाल देंगे और साथ ही डालेंगे 1 टीस्पून मसाला जो हमने बनाकर रखा था। मसालों के साथ आलू को भून लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए और इसे हम ढककर पकाएंगे। तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और पैन को ढक देंगे।
तो 2-3 मिनट लो फ्लेम में पकाने के बाद अब मैं ढक्कन खोल रही हूँ। एक बार चला देंगे इसे। और अभी हम इसमें डाल देंगे उबले हुए मटर। हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि ये घुगनी थोड़ी सी गाढ़ी बनती है। और नमक को भी मैं टेस्ट कर रही हूँ। नमक बिल्कुल ठीक है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अभी हम इसे लो फ्लेम में 5 मिनट के लिए पकाएंगे। तो पैन को ढक देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे और हमारी स्ट्रीट स्टाइल ghugni बनकर तैयार है। वीडियो देखकर भूल मत जाना, एक दिन घर में जरूर ट्राई करना। ऊपर से थोड़ा सा प्याज, हरा धनिया और सेव डालकर मैंने इसे सर्व किया है। देखकर मुंह में आ रहा है ना पानी, तो बना लीजिए किसी दिन घर में, बहुत आसान है। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching. Stay healthy and happy cooking.